Hello students, आज मैं आपके सामने फिर एक नए टॉपिक के साथ Partial Differential Equation में आज मैं बताऊंगा आपको कि charpit method को हम किस तरह से अप्लाई करते हैं और charpit method से Partial Differential Equation को बहुत इजीली सॉल्व किया जा सकता है। मैंने आपके सामने चार स्टैंडर्ड फॉर्म्स पे अलग अलग वीडियोस बनाए और उसको सॉल्व करना सिखाया है। पर अगर बाई चांस आपको स्टैंडर्ड फॉर्म के कुछ क्वेश्चंस में डाउट हो, आपको दिक्कत आ रही हो अप्लाई करने में, तो आप charpit method से उन सभी टाइप के क्वेश्चंस को आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। हाँ, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो charpit method से बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, इसलिए हम स्टैंडर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं। पर कभी कभी ये भी ईजी पड़ती है, जहाँ पे हम वो अप्लाई नहीं कर सके वहाँ पे हम इसको ईजिली अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो मैं यहाँ बता बताना चाहता हूँ कि कोई भी इक्वेशन जो charpit method होती है उसमें X Y Z P Q सब हो तो भी इसको हम अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे नॉर्मली फार्मूला ये होता है charpit method का, यहाँ पे ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये नॉर्मली ये चार रेशियोज यूज में आते हैं, इसका ज़्यादा यूज़ नहीं आएगा, बहुत कम क्वेश्चंस में इसका यूज़ आता है। हम क्या करेंगे, ये जो रेशियोज है इसकी हेल्प से हम पी की वैल्यू निकालेंगे, फिर क्यू की वैल्यू निकालेंगे और पी और क्यू की वैल्यू किस में रखेंगे, d z is equal to P d x plus Q d y and then question को सॉल्व करेंगे। एक क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ, उससे आपको समझ में आएगा। देखिए आप इस क्वेश्चन में सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको एफ में एफ बराबर मान लेंगे ना, so P square y plus Q square y minus Q z, right. हम इसको इस तरह से लिख लेते हैं, या आप चाहो तो इसको अंदर ही रहने दीजिए, है ना, बाहर ही रहने दीजिए इसको, है ना, इसको इस तरह से लिखते हैं। नाउ अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स तो जीरो हो रहा है, फिर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू वाई तो आप देखेंगे ये आ रहा है P square plus Q square. Now differentiate करेंगे विद रेस्पेक्ट टू जेड तो ये आ रहा है क्यू, डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू पी तो ये आ रहा है two P y, and differentiate करेंगे विद रेस्पेक्ट टू क्यू तो आप देख रहे हैं ये आ रहा है two Q y minus z. अब आप जानते हैं हमारे पास फार्मूला है और ये फार्मूले वैल्यू पुट करेंगे। सो बेटा ये फार्मूला में वैल्यू पुट करेंगे तो ये आएगा d P upon del f by del x, बेटा del f by del x की वैल्यू हमारे पास कितनी है, zero, plus P into del f by del z की वैल्यू आपके पास कितनी है बेटा, माइनस का क्यू, और डी क्यू अपॉन क्या आएगा यहाँ पे, del f by del y कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है या कुछ वैल्यू आ रही है। So del f by del y is P square plus Q square minus, आप देखेंगे क्यू क्यू की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, del f by del z Q आ रहा है और this is minus का क्यू स्क्वायर। और भी हम रेशियोज हैं पर मुझे लगता है इस क्वेश्चन को इजीली इससे किया जा सकता है, ये से ये क्या हुआ, cancel. Now d P upon, जरूरी नहीं कि सभी रेशियोज को आप लिखें, अगर आपका दो रेशियो से काम हो रहा है तो आपको सभी को लिखने की जरूरत नहीं है। ये पी से ये पी क्या हो गया, कैंसिल, then इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा P d P plus Q d Q is equal to zero. अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा P square plus Q square is equal to a, C ले लीजिए, कांस्टेंट ले लीजिए या इसको ए ले लीजिए, ज़्यादा बेहतर है, राइट। अब आपके पास क्वेश्चन ये लिखा हुआ है बेटा, क्वेश्चन हमारे पास क्या है, क्वेश्चन हमारे पास है P square plus Q square into y is equal to Q z. बेटा इसकी वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, ए, ये रख दीजिए A y is equal to Q z. So Q की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, ए वाई अपॉन जेड।
ये q की वैल्यू आप उठा के यहाँ रखेंगे तो आपके पास p की वैल्यू कितनी आएगी, we know that p square plus q square is equal to a, और यह आएगा p square is equal to a minus q square रख देंगे a square y square upon z square. Then इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा a z square minus a square y square upon z, और इसका हम क्या करेंगे, अंडर रूट ले लेंगे। तो ये हमारे पास किसकी वैल्यू आई, p, और वो हमारे पास किसकी वैल्यू आई, q। ये p और q की वैल्यू कहाँ रखेंगे, मैंने अब अभी अभी आपको सिखाया था, dz is equal to p dx plus q dy। Now dz is equal to बेटा p की वैल्यू हमारे पास कितनी रह गई, a z square minus a square y square upon z dx plus ये आएगा a y d y upon z। आप देख रहे हैं कि हम यहाँ पे इंटीग्रेशन जब भी हम करते हैं तो इंटीग्रेशन में variable should be separated, but हम यहाँ पे वेरिएबल सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं because D Y के साथ वाई आ रहा पर जेड भी आ रहा है, और आप देख रहे हैं डी एक्स के साथ कौन आ रहा है, वाई और जेड भी। तो मैं आपको ट्रिक समझाऊंगा। सबसे पहले जेड को इधर ले लीजिए, so z is equal to कितना आएगा यहाँ पे, a z square minus a square y d x plus a y d y। आप देख रहे हैं यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है कि इस x के अलावा आपके पास आ क्या रहा है, z और y आ रहा है। तो आप क्या करेंगे, dz और dy को एक साथ लिखेंगे, मतलब ये दोनों टर्म को एक साथ लिखेंगे तो फटाफट क्वेश्चन होगा। तो क्या करेंगे बेटा, इसको इधर ले आइए, तो z dz minus a y d y, और ये जो रूट है इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये आएगा a z square minus a square y square का root is equal to d x. देखो अब आपका क्वेश्चन सीधा सीधा सॉल्व हो रहा है, प्लस का सी आ गया बेटा। ये इसको आप टी मानेंगे तो ऊपर हमारा क्या बन रहा है, dt बन रहा है। देखिए आप अगर इसको सॉल्व करेंगे तो आप ध्यान दीजिए, हम इसको टी लेते हैं, let a z square minus a square y square को हमने ले लेते हैं टी स्क्वायर, तो ये आएगा आपके पास two a z d z minus two a y square y d y is equal to two t d t, और ये टू से टू कैंसिल हो रहा है, और then इसको वैल्यू रखेंगे तो ए कॉमन आ रहा है, तो बेटा यहाँ से वैल्यू आएगी हमारे पास t by a one upon a लिख देता हूँ डी टी, और नीचे भी टी आ रहा है, that is equal to x plus c, t से टी कैंसिल, then इसका इंटीग्रेशन मैं यहाँ लिख रहा हूँ तो ये आएगा one upon a t is equal to x plus c, और टी की वैल्यू आपके पास कितनी है, one upon a under root of कितना आएगा बेटा, a z square minus a square y square is equal to x plus c. So इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, इस क्वेश्चन को इधर रखा है two z x minus p x square minus two q x y plus p q is equal to zero. आप इसको एफ मान लीजिए, then इसको डिफ्रेंशिएट करिए विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो ये आएगा आपके पास two z minus two p x minus two q y, then इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू वाई, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये नहीं ये नहीं ये नहीं, ये आ रहा है माइनस का two q x, then इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू z, तो z आपके पास ये आ रहा है आपके पास टू एक्स एंड uh, बाकी कुछ वैल्यू नहीं आ रही। नाउ इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू p, तो p के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास ये वैल्यू आएगी माइनस का x square plus q, and then इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू q, तो q के रेस्पेक्ट में करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे वैल्यू आएगी आपके पास माइनस का two x y plus p. अब आप ये फार्मूला, इस फार्मूले में इसकी वैल्यू रखेंगे तो बेटा देखिए आप d p upon del f by del x, so del f by del x की वैल्यू हमारे पास कितनी रह गई, ये रह गई ये रह गई two z minus two p x minus two q y, है ना, plus p into del f by del z, del f by del z कितना है, टू एक्स है। नाउ देखिए आप डी क्यू अपॉन, बेटा डी क्यू अपॉन क्या आएगा, del f by del y, so del f by del y is minus का टू क्यू एक्स एंड वहां पे वैल्यू आएगी प्लस का क्यू, और आप देख रहे हो del f by del z की वैल्यू कितनी आ रही है, टू एक्स। तो बेटा यहाँ पे और भी रिलेशन बनेंगे, पर हम जानते हैं जितने भी आते हैं किसके बराबर होते हैं, लैम्बडा के बराबर। ये जो भी रेशियो है किसी फिक्स वैल्यू के बराबर होता है, that is called lambda. आप देख रहे हैं इसके डिनोमिनेटर में जीरो बन रहा है, देखो बेटा d d q upon d q upon नीचे क्या बन रहा है, zero, that is equal to lambda. तो आप देखेंगे d q is equal to zero, यहाँ से हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्यू की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, ए आ रही है। आप ए मतलब कांस्टेंट, जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमने कांस्टेंट मान लिया ए। ये क्यू की वैल्यू आप क्या रखेंगे, इस क्वेश्चन के अंदर रखेंगे। तो बेटा क्वेश्चन हमारे पास कितना रखा है, two z x minus p x square minus, जहां पर भी क्यू है वहां ए रखेंगे, एंड प्लस का p a is equal to zero. Then यहां से हम पी की वैल्यू निकालेंगे तो बेटा पी is equal to कितना आ रहा है, ए माइनस एक्स स्क्वायर, उन दोनों को उधर ले गए तो ये आएगा two a x y minus two z x. Then इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास वैल्यू आएगी, टू कॉमन निकाल लीजिए, एक्स कॉमन निकाल लीजिए, ये आपके पास आएगा a y minus z upon a minus x square, है ना, this is a y minus z. Now ये हमारे पास p की वैल्यू आई। हम जानते हैं हमारा जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है, d z is equal to p d x plus q d y. Now d z is equal to p की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, two x a y minus z upon a minus x square plus ये आएगा आपके पास ए डी वाई। आप देख रहे हैं ये, sorry this is d x, है ना, और ये आपके पास ये वैल्यू आएगी। ना आप देख रहे हैं यहाँ पे कि x के अलावा हम इसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं, इसका कर सकते हैं, इसका कर सकते हैं, पर x में a और y, a और z, sorry y और z extra आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, dy और dz को एक साथ लिखेंगे, राइट। तो मैं इसको उधर ले आता हूं, तो मैं इसको लिखता हूं dz minus a d y is equal to two x a y minus z upon a minus x square d x. इसको डिवाइड करेंगे तो बेटा ये आएगा d z minus a d y divided by a y minus z is equal to two x minus x sorry a minus X square d x. थोड़ा मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूँ, माइनस कॉमन निकाला तो दोनों तरफ से, तो d z minus a d y divided by z minus a y is equal to two x upon x square minus a d x. हम सीधा इसका इंटीग्रेशन करेंगे, यहाँ आएगा प्लस का सी। आप देख रहे हो नीचे वाले को डिफरेंशिएट करने पर ऊपर आ रहा है, यहाँ भी नीचे वाले को डिफरेंशिएट करने पर ऊपर आ रहा है, तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो कितना आएगा, log z minus a y is equal to log x square minus a plus log c, then ये आएगा z minus a y is equal to x square minus a into c. This is the answer. So एक लास्ट क्वेश्चन और देखिए आप, आ, इसको हम एफ ले लेंगे। So two z plus p x plus y cube minus y p square. Now इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to x, so this is two p and then differentiate करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू वाई, तो वाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो ये आएगा आपके पास two q minus p square. Then इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to z, so this is only two, and इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to p, p के रेस्पेक्ट करेंगे तो ये आएगा two x minus two p y, and differentiate करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू क्यू तो ये आएगा आपके पास टू वाई। ओके, now ये सब वैल्यूज उठा के कहाँ रखेंगे हम, क्वेश्चन में रखेंगे। सो, हमारे पास ये फार्मूला है d p upon del f by del x, so del f by del x is two p. Now del f by del z, again this is two p. Now dq upon what is the value of del f by del y? So del f by del y is two q minus p square uh, and q into del f by del z की वैल्यू कितनी है two, so this is two q plus का now uh, dx upon minus का del f by, मैं इसको लगाऊं, ये दोनों फार्मूला लगाऊं, del x upon minus का del f by del p that is equal to minus का two p and dy upon minus का del f by del q, so del f by del q की वैल्यू आपके पास कितनी है माइनस का टू वाई। सो हम देखेंगे यहाँ पे इसकी वैल्यू देखेंगे यहाँ तो आप आएगा d p upon four p is equal to d y upon minus two y. मैं इसको और इसको लूंगा यहाँ पे, राइट। तो आप इन दोनों को सॉल्व करेंगे, सो आपके पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी देखिए आप, ये कैंसिल हो रहा है, तो सिंप्लीफाई करने पर ये आएगा d p upon p is equal to two d y upon y minus का, then इसको डिफ्रेंशिएट इंटीग्रेट करेंगे। सो इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू आएगी log p is equal to minus का two log y plus log a. आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे a की वैल्यू आएगी p upon, मतलब p की वैल्यू आएगी a upon Y square. ये ये वैल्यू उठा कहाँ रखेंगे हम, इस क्वेश्चन में रखेंगे। तो देखिए आप क्वेश्चन क्या है आपका, यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है टू जेड, मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, प्लस टू पी की वैल्यू कितनी है हमारे पास a upon y square into x plus, मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो two y q is equal to y, और ये p की वैल्यू वापस कितनी है यहाँ पे a square upon y cube.
सब जहाँ पे p था वहाँ पे हमने ये वैल्यू पुट कर दी। अब यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, q की। So two y q is equal to, यहाँ से हम इसको कैंसिल करेंगे तो a square upon y cube minus two z, और ये उधर गया, सो माइनस का two a x upon y square. So यहाँ से आपके पास q की वैल्यू आएगी one upon two y, this is a square upon y cube minus two z minus two a x upon y square, right. अब हम क्या करेंगे, d z is equal to, हमारे पास सॉल्यूशन आता है p d x plus q d y. Now d z is equal to कितना आएगा, d z is equal to p की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, a upon y square d x plus q की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, two upon y a square y cube minus two z minus two a x y square into d y. आप देखेंगे सबसे पहले यहाँ से हम y को हटाएंगे तो इस y को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, y को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा y d z is equal to a upon y d x plus, इस टू को अंदर लेता हूँ तो ये आएगा a square upon two y cube d y minus two से two cancel, this is z d y. Now ये अंदर गया तो अगेन टू से टू कैंसिल माइनस का a x d y upon y square. Now आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन नहीं हो पाएगा, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा, इसके में प्रॉब्लम आएगी क्योंकि z के साथ dy आ रहा है तो इसको इधर लाएंगे, क्योंकि z के साथ dy आ रहा है तो उसको y के साथ dz के साथ लिखना पड़ेगा, तो ये दोनों टर्म एक साथ आएगी तो ये आएगा आपके पास y d z plus z d y. हम जान रहे हैं इसका इंटीग्रेशन हमें दिक्कत करेगा, तो ये दोनों टर्म को भी आपको क्या करना पड़ेगा, मर्ज करना पड़ेगा, because यहाँ पे x के साथ y आ रहा है और y के साथ x आ रहा है, तो मैं इन दोनों टर्म को एक साथ लिखूंगा y d x minus a x d y upon y square plus a square upon two y cube d y. Now आप देखेंगे तो ये जो टर्म हो रही है हमारी क्या हो रही है, डी ऑफ वाई जेड हो रही है। नाउ यहाँ पे हम y का एक a तो कॉमन आ रहा है और y को एल सी एम लेंगे तो ये आपके पास आएगा upon x by y plus a square two y cube into d y. Now इसका इंटीग्रेशन करेंगे आप तो ये आपके पास आएगा प्लस का c, एंड then simplify करेंगे तो आपके पास जो टर्म आएगी वो आएगी आपके पास वाई जेड, इसका इंटीग्रेशन होगा वाई जेड और ये आएगा आपका ए एक्स बाय वाई, और यहाँ ये जो ए स्क्वायर बाई टू तो कांस्टेंट है आपका, a square by two constant है और वन अपॉन वाई क्यूब है तो मैं इसको ऊपर ले जाता हूँ और इसका इंटीग्रेशन होगा y power minus three plus one minus three plus one plus का c। तो इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो y is equal to a x upon y plus a square यहाँ पे आपके पास हो जाएगा माइनस का four upon y square plus का c. So this is the answer of this equation. So students, आज मैंने आपके सामने charpit method discuss किया और charpit method का जो मेन फार्मूला है इसके अंदर इन फार्मूले में सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन दे रखा हो तो एफ लेके उसको del f by del x, del f by del y, del by del f by del z, del f by del p, del f by del q, इन सब की वैल्यू निकाल के हमें क्या करना पड़ेगा, फार्मूले में पुट करके पी और क्यू में एक रिलेशनशिप रिलेशन निकालना पड़ेगा और वो रिलेशन और क्वेश्चन में जो हमें दे रखा है उस समय पी और क्यू की वैल्यू निकाल के p d x plus q d y में पुट करके हम सीधा इसका इंटीग्रेशन करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना इंटीग्रेशन करते वक्त कि वेरिएबल क्या होने चाहिए, हमारे सेपरेट होने चाहिए। अगर नहीं हो रहा है तो हमें करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे। मैं इस टाइप के क्वेश्चंस में इंटीग्रेशन थोड़ा सा भारी पड़ता है तो आप थोड़ा सोच समझ के करिए कैसे हमें इंटीग्रेशन करना। कुछ ट्रिक्स मैंने आपको यहाँ सिखाई है, कुछ को मैं मेरी वेबसाइट पे अपलोड करूंगा तो वहां से आप देख सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आपको मेरी वीडियोस कैसे लग रहे हैं? मुझे लगता है आपके एग्जाम्स से पहले मैंने सभी वीडियोस बना दिए हैं और आपके यूनिवर्सिटी के एग्जाम बहुत अच्छे जाएँ ये मैं आप आशा करता हूँ और मुझे मेरी वीडियो से आपको बहुत बेनिफिट मिला होगा। और thank you for watching my videos. और अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताइए कि ये आपके लिए बेनिफिट, मतलब ये वीडियोस आपको बेनिफिट करेंगे। Thank you so much.